Hello everyone, welcome back to my channel. So आज के इस video में मैं आपके साथ शेयर करूंगी bell designer bell bottom plazo. तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो मीटर के फैब्रिक पे से इसे बनाया है एंड इसका जो फैब्रिक है वो लिनन फैब्रिक लिया है। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड बेल का आइकन भी क्लिक कर लीजिएगा, जिससे मेरी हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। एंड मुझे Instagram पे भी फॉलो करना मत भूलिएगा, उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। सो गाइज़, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कॉटन फैब्रिक नहीं लिया है, लिनन फैब्रिक लिया है, जो बिल्कुल सॉफ्ट फैब्रिक होता है वो। एंड यहाँ पे मैंने दो मीटर फैब्रिक लिया था। दो मीटर फैब्रिक को मैंने इस तरीके से डबल फोल्ड किया है लेंथ वाइज। लेंथ वाइज तो जब आप फोल्ड करेंगे तो मैंने इसका आधा हिस्सा निकाल दिया था, मतलब ये एक मीटर का फैब्रिक है जो मैं ऊपर का पार्ट बनाऊंगी जिसमें से। तो यहाँ पे मैंने इसे फोर फोल्ड कर दिया है कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे ये फोर फोल्ड हो गया है गाइज। उसके बाद हमें ऊपर का पार्ट बनाना है इसमें। तो सबसे पहले हम अपने हिप का मार्क करेंगे। तो हिप के मार्क से हम यहाँ पर इस तरीके से ये देख सकते हैं, यहाँ पे ये डबल फोल्ड है, वन साइड है हमारी। वन साइड की तरफ से आपको लेंथ इसकी जो मैंने ली है वो ट्वेंटी इंच लिया है। मेरी जो टोटल लेंथ है वो थर्टी एट इंच है। तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी इंच ऊपर का पार्ट लिया है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अपने हिप का मार्किंग करूँगी एंड इसकी जो चौड़ाई है वो आप अपने अकॉर्डिंग ले लें, जितना आपका हिप है उससे टू इंच प्लस करके ले लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हिप मेरा टेन इंच था, तो यहाँ पे मैंने बारह इंच पे मार्किंग किया है। एंड जितना आपका आसन होता है उतना ही आपको, जितना आपका हिप होता है उतना ही आपको आसन रखना होता है। तो यहाँ पे जो मैं आसन लूँगी वो बारह इंच का लूँगी, लेकिन ऊपर से मैं यहाँ पे इसको बेल्ट डालूंगी क्योंकि इसकी जो लेंथ थी थोड़ी कम पड़ रही थी। तो यहाँ पे जो है मैंने दो इंच ऊपर निकालने के बाद यहाँ पे बारह इंच पे मार्क किया है, क्योंकि मैं ऊपर की तरफ बेल्ट डालूंगी इसमें, आ, मतलब जो नेफा होता है वो। उसके बाद यहाँ से आपको टू इंच पे मार्क करना है एंड एक राउंड शेप दे देनी है कुछ इस तरीके से। नीचे का जो पार्ट है वो, जो नीचे का जो मोरी लूँगी मैं वो एट इंच लूँगी एंड उसमें टू इंच प्लस करूँगी। तो यहाँ पे मैं टेन इंच पे मार्क करने के बाद इसे एक स्लांटिंग शेप में दे देंगे। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसका लुक आ जाएगा गाइज, ये देख सकते हैं ऊपर के पार्ट का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप इससे कम या ज़्यादा ले सकते हैं, आप इसे फिफ्टीन इंच भी ले सकते हैं। आपको जितना लेंथ में बड़ा चाहिए ऊपर वाला पार्ट वो उतना ले लें आप, जितना आपका कपड़ा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर की जो हमने बताया था दो इंच का, इसमें मैं बेल्ट डालूंगी। तो यहाँ पे जो है ये ट्वेंटी टू इंच हो जाएगा लेंथ में। तो इसी के जो साइड का फैब्रिक है इसी में से ही मैं यहाँ पे दो इंच का फैब्रिक डालूंगी। तो यहाँ पे जो मैं चौड़ाई लूँगी मैं फोर इंच लूँगी, क्योंकि ये फोल्ड होएगा, नेफा होएगा, तो ये टू इंच हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से गाइज ये देख सकते हैं ये ट्वेंटी टू इंच हो जाएगा हमारा पूरा लेंथ। अब नीचे का पार्ट हम कट करेंगे तो हमारी ये दो पट्टी निकल के आएंगी। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर का पार्ट भी हमारा कट हो चुका है, नीचे का भी। उसके बाद हम अपनी बॉटम को कट करेंगे नीचे का। तो यहाँ पे जो बचा हुआ एक मीटर का फैब्रिक था वो मैंने ले लिया है, ये डबल फोल्ड में रखा है लेंथ वाइज में। उसके बाद मैं इसे फोर फोल्ड करूँगी तो हमारा ये जो है ये स्क्वायर शेप में हो जाएगा। ये देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे जो इसकी लंबाई और चौड़ाई है वो पूरी पूरी है, ट्वेंटी ट्वेंटी इंच लिया है मैंने, ये देख सकते हैं ट्वेंटी इंच चौड़ाई है एंड ट्वेंटी इंच ही लेंथ में है।
तो इसे मैं एक ट्रायंगल शेप दूँगी कुछ इस तरीके से। ट्रायंगल शेप देने के बाद आपका जो नीचे का मोहरी थी अपने प्लाजो की, वो हमारे एट इंच ली थी एंड उसमें टू इंच प्लस लिया था, तो समझो फाइव इंच हो गया है। फाइव इंच का आपको फोर करना है, फाइव इंच को आपको डिवाइड करना है फोर से, जितना भी आपका आएगा ऊपर की तरफ आपको इस तरीके से मार्किंग कर देनी है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एक साथ आपको मार्किंग करनी है यहाँ पर कुछ इस तरीके से। सो अब मैं नीचे का पार्ट कट करूँगी, जितने भी आपकी लेंथ हो आप उसमें अकॉर्डिंग कर लें। तो यहाँ पे मैं ट्वेंटी इंच ही ले रही हूँ नीचे का पार्ट भी, क्योंकि ये थोड़ा सा फोल्ड भी होएगा नीचे से एंड सिलाई में भी जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, तो हमें नाइनटीन इंच लेना था लेकिन मैंने यहाँ पे ट्वेंटी इंच लिया है। तो ये टोटल हमारी जो लेंथ है वो थर्टी एट इंच हो जाएगी स्टिच होने के बाद। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से राउंड शेप में जब आप इसे कट करेंगे तो इसका जो लुक आएगा वो कुछ इस तरीके से आएगा। तो आपको देखना है ये बंद साइड की तरफ से ही आपको करना है। सो गाइज़ ऊपर की तरफ से ये बंद मिलेगा आपको, इसे आपको कट कर लेना है। तो आपके ये दोनों ही पाउचों का बैल तैयार हो जाएगा कट के। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको इसी तरीके से कट करना है। तो ये बहुत ही इजी तरीका बताया है मैंने ये bell bottom बनाने का, बहुत ही इजी तरीके से दो मीटर के फैब्रिक में आप इसे बना सकते हैं। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा एंड ये स्टिच होने के बाद बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगा था गाइज, सीरियसली आप बना के ज़रूर दिखाइए। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा कट हो चुका है। तो यहाँ पे जो ऊपर का पार्ट है अगर आपका ये कम हो थोड़ा सा तो आप इसे कट कर लें एंड अगर ये ज़्यादा हो तो थोड़ा सा गैदर्स दे दें इसमें, तो ये इक्वल आ जाएगा आपका। तो यहाँ पे सबसे पहले हम stitching की तरफ बढ़ते हैं, तो आसन को स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आसन पे स्टिच कर लिया है। उसके बाद जब हम इसे ओवरलैप करेंगे कुछ इस तरीके से इसका लुक आएगा। तो उसके बाद जो हमने ऊपर की दो इंच चार इंच की पट्टी कट करी थी सॉरी, उसको मैंने साइडों से स्टिच कर लिया है। साइड से स्टिच एक पट्टी बनाने के बाद हम यहाँ पे इसे इस तरीके से अंदर की तरफ डालेंगे कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। दोनों जो स्टिच है आपकी साइड की वो दोनों साइड में आनी चाहिए एंड उसके बाद आपको इसे स्टिच कर लेना है पूरा राउंड शेप में। तो कुछ इस तरीके से आपको इसे स्टिच करना है। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे स्टिच कर लिया है। उसके बाद आपको इसे फोल्ड कर लेना है, सिलाई को आपको अंदर कर लेना है, सारी सिलाई आपके अंदर चली जाएगी एंड इसे डबल फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो यहाँ पे आपका नेफा हो जाएगा तैयार। तो आपको दो इंच का थोड़ा सा छोड़ना है जिससे आपकी इलास्टिक पास हो जाए, उसके बाद बाद में आपको स्टिच कर लेना है। सो गाइज यहाँ पे मेरा जो नेफा है वो स्टिच हो चुका है, कुछ इस तरीके से इसका लुक आएगा। और यहाँ पे मैंने देख सकते हैं स्टिच इलास्टिक डालने के लिए, पास करने के लिए थोड़ा सा छोड़ा हुआ है, बाद में मैं स्टिच कर लूँगी। उसके बाद आपको जो ये बेल है आपका इसे स्टिच करना है। तो आपको इस तरीके से अपनी मोरी को ओपन करना है एंड बेल को इसके ऊपर रखना है, स्टिच कर लेना है। अंदर की साइड आपकी राइट साइड होनी चाहिए। तो दूसरे पाँच पे भी मैं इसी तरीके से करूँगी, स्टिच कर लेंगे पूरे ही बेल को। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा बेल हमारा स्टिच हो गया है।
एंड ये देख सकते हैं कितना ही ब्यूटीफुल इसका लुक आ रहा है। उसके बाद हम इसकी साइड की सिलाई देंगे एंड नीचे से मोरी को हैम कर लेंगे या फिर आप पीको भी करवा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से इसकी साइड के स्टिच दे दूँगी पूरा नीचे तक एंड नीचे की साइड से इसे हल्का सा फोल्ड कर लेंगे, डबल फोल्ड करेंगे नीचे की मोरी को। सो कुछ इस तरीके से, या फिर आप इस पर पीको भी करवा सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। सो गाइज़ यहाँ पे हमारा जो bell bottom है वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। ऊपर आपको इलास्टिक पास करने के बाद स्टिच कर लेना है। सो इसका जो फाइनल लुक है ये कुछ इस तरीके से आएगा। I hope आपको मेरा ये video अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। Thank you for watching, bye bye, see next video, अल्लाह हाफिज़। इस फ्रॉक का ट्यूटोरियल मैं जल्दी ही लेकर आऊँगी इस video के बाद, तो देखना मत भूलिएगा। बाय।